Hello guys, welcome back to Gyanvarsha. आज इस वीडियो में हम लोग पार्ट थर्ड डिस्कस करेंगे gate biotechnology के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, जो प्रीवियस ईयर में टॉपिक्स आ चुके हैं कि किस किस पार्ट से कौन सा टॉपिक आया उसका आज पार्ट थर्ड हम लोग डिस्कस करेंगे। अगर आपने पार्ट फर्स्ट एंड सेकंड नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं आपको दे दूंगी वीडियो के एंड में, एज वेल एज आपको आई बटन में भी देखने के लिए मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आज जो हम लोग डिस्कस करेंगे वो डिस्कस करेंगे आपकी analytical techniques as well as plant biotechnology में कौन कौन से टॉपिक आ चुके हैं। ठीक है, तो अगर एनालिटिकल टेक्निक्स की बात की जाए तो एनालिटिकल टेक्निक्स का ये जो सिलेबस है एनालिटिकल टूल्स का, आपको इजीली सिलेबस gate bt का कहीं भी मिल जाएगा। जैसे कि माइक्रोस्कोपी हो गया आपका, ठीक है, स्पेक्ट्रोस्कोपी हो गया, देन आपका क्रोमेटोग्राफी हो गया, इलेक्ट्रोफोरेसिस हो गई, ठीक है, माइक्रो एरेज हो गए। तो कौन कौन से, मतलब किस ईयर में कौन सा टॉपिक आया है, तो ध्यान से देखिएगा। माइक्रोस्कोपी देखी जाए तो एक क्वेश्चन आया है, देखिए ये अप्रोक्सीमेट है, हो सकता है एक से कि कई बार होता है ना कि हमारा क्वेश्चन मिस हो जाता है, तो अप्रोक्सीमेट है कि एक ही क्वेश्चन मुझे देखने के लिए मिला 2012 में। ठीक है, वहीं पर सेंट्रीफ्यूगेशन की बात की जाए तो एक क्वेश्चन आया था 2016 में और दूसरा क्वेश्चन आया था gate 2020, दो क्वेश्चन आए थे gate 2020 में। स्पेक्ट्रोस्कोपी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये तो आपको करके ही जाना है, आप इसे स्किप मत कीजिएगा। देखिए gate 2010 में क्वेश्चन आया है, 11 में तो दो क्वेश्चन आए हैं, 12 में एक क्वेश्चन आया है, देन 16 17 में तीन तीन क्वेश्चन आए हैं, 21 में दो क्वेश्चन आए हैं, 22 में एक, 23 में भी एक क्वेश्चन आया। मतलब हर ईयर मोस्टली क्वेश्चन आता है, बहुत रेयर चांस होगा कि क्वेश्चन मिस होता है। तो स्पेक्ट्रोस्कोपी आपको करके ही जानी है। देन क्रोमेटोग्राफी भी इंपॉर्टेंट है, आप जरूर कीजिएगा इस क्वेश्चन, इस टॉपिक को। जैसे कि आप देखिए 2017 में दो क्वेश्चन आए हैं, gate 2022 में एक क्वेश्चन आया है, 18 में एक क्वेश्चन आया है, तो ये भी करके जाइएगा। स्पेक्ट्रोस्कोपी, क्रोमेटोग्राफी आप कैसे भी छोड़ के मत जाइएगा। देन बात की जाए इलेक्ट्रोफोरेसिस एंड माइक्रो एरे, देखिए ये जो एक क्वेश्चन है ये आया है माइक्रो एरे, माइक्रो एरे से, ठीक है। वहीं पर ये एक जो क्वेश्चन है ये आया है इलेक्ट्रोफोरेसिस से। तो इलेक्ट्रोफोरेसिस क्योंकि बहुत इजी टॉपिक है तो आप, मैं कहूंगी कि मत छोड़िएगा, हो सकता है gate 2024 में क्वेश्चन आ जाए, तो कोशिश कीजिएगा स्पेक्ट्रोस्कोपी क्रोमेटोग्राफी के बाद अगर टाइम मिला है तो इलेक्ट्रोफोरेसिस भी करने की जरूर कोशिश कीजिएगा। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं हम लोग प्लांट biotechnology पे। ये सिलेबस है प्लांट biotechnology का, ठीक है। जैसे इसमें टोटीपोटेंसी क्या होता है, regeneration of plant, plant plant growth regulator, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप सबको पता है, ठीक है। Tissue culture, cell suspension culture, तो ये सब चीज़ें। तो देखिएगा अब इनके अगर हम देखें कि कौन से टॉपिक से क्वेश्चन से क्वेश्चन आया, देखिए टोटीपोटेंसी से मुझे ऐसा कोई क्वेश्चन देखने के लिए नहीं मिला, इसलिए मैंने उस टॉपिक को इंक्लूड नहीं किया है। रीजनरेशन ऑफ प्लांट से gate 2019 में क्वेश्चन आया है, ठीक है। प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, gate 2023 में भी इससे क्वेश्चन आया था एक, gate 21 में भी आया है, gate 2017 में दो क्वेश्चन आए हैं।
तो प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर तो आपको कैसे भी स्किप नहीं करना है, ठीक है। Then tissue culture and cell suspension culture की बात की जाए तो gate 2010, 11 और 12 में क्वेश्चन मैंने मोस्टली देखे। सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको भी आप स्किप मत कीजिएगा, इसको ज़रूर करके जाइएगा। तो दो क्वेश्चन gate 2020 में देखने के लिए मिले, gate 2014 में भी दो क्वेश्चन देखने के लिए मिले, 2016 में एक क्वेश्चन देखने के लिए मिला। अगर बात की जाए transgenic plant and plant product of industrial importance की, तो 18, 19, 20, 21 इन चारों ईयर में लगातार क्वेश्चन आया है एक एक, ठीक है। तो आप ये देखिए, इससे आपको ये देखने के लिए मिलेगा कि आपके लिए कौन से टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कौन से टॉपिक जो है इंपॉर्टेंट नहीं है, मतलब जिनको आप स्किप भी करेंगे तो काम चलेगा, क्योंकि पूरा सिलेबस पढ़ना बहुत मुश्किल काम है। ये मैंने पार्ट फर्स्ट में जैसे कि आपको BIOCHEMISTRY, IMMUNOLOGY, ये सारे टॉपिक्स मैं आपको करा चुकी हूँ, मतलब बता चुकी हूँ कि कौन कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट हैं, किस सब्जेक्ट से कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है। हम लोग BIOINFORMATICS की बता चुके हैं, हम लोग IMMUNOLOGY ले चुके हैं, BIOCHEMISTRY ले चुके हैं, MICROBIOLOGY ले चुके हैं, आरडीटी रिकॉम्बिनेंट DNA टेक्नोलॉजी ले चुके हैं। तो मोस्टली सब्जेक्ट्स हम लोग कवर कर चुके हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ, क्योंकि वो लोग भी gate की प्रिपरेशन कर रहे होंगे तो उन लोगों के लिए भी वीडियो हेल्पफुल रही। ये हमारा Instagram page है, gyanvarsha अंडर स्कोर करके आप सर्च करेंगे तो हमारा इंस्टाग्राम पे आपको अकाउंट मिलेगा, आप उसे फॉलो कर सकते हैं। ये हमारा facebook पेज है gyanvarsha बायो, आप इसको भी फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको देखिए जितने भी मैंने टॉपिक्स पढ़ाए हैं मोस्टली की सबकी पीडीएफ अपलोड की है, उनकी मैं पीडीएफ जो है टेलीग्राम पर अपलोड करती हूँ। ये gyanvarsha से अगर आप सर्च करेंगे हमारा टेलीग्राम, मैं इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगी, आप वहां से देख सकते हैं। तो आप हमारा चैनल को ज्वाइन कीजिए, इवन इंस्टाग्राम, फेसबुक सबका लिंक आपको वहाँ मिलेगा। ये हमारा मेल आईडी है, अगर आपको कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। कुछ बच्चों को हेजिटेशन होती है बोलने में कमेंट बॉक्स में, तो वो हमें मेल करके भी बोल सकते हैं। तो, तो ज़्यादा से ज़्यादा आप इसे शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, हमें कमेंट बॉक्स में बताइए आप और कौन सी वीडियोस चाहते हैं, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.